Hello friends, welcome to my channel My Pregnancy Care और मैं हूं आपके साथ अर्चना। अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो आप हर महीने अपने अंदर कुछ न कुछ नए बदलाव जो हैं देख रही होती हैं। तो उन्हीं बदलावों में से एक बदलाव आता है पेट का दिखना। तो अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो आपका पेट कब से दिखेगा? ऐसे सवाल जो हैं कई मेरे चैनल पे आए और कई लेडीज़ ने मुझसे पूछा है, प्रेग्नेंट लेडीज़ ने, कि मैम हम इतने महीने के प्रेग्नेंट हो गए हैं, हमारा जो baby bump है यानी पेट है वो कब से दिखाई देना शुरू हुआ? क्योंकि मैं समझ सकती हूँ कि काफ़ी क्यूरियस होती हैं इस टाइम पे लेडीज़ कि इतना टाइम हो चुका है और कब ये सब दिखना शुरू होगा। तो ये जो वीडियो है मैं इसीलिए लेकर आई हूँ ताकि मैं आपको बता पाऊँ, अच्छे से क्लियर कर पाऊँ कि जनरली जो baby bump है वो दिखना कौन से महीने से शुरू होता है। तो I hope आपको ये वीडियो जो इंटरेस्टिंग लगेगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको जो है वीक वाइज यानी कि सप्ताह के अकॉर्डिंग बताऊंगी कि किस सप्ताह में यानी किस वीक में कितना जो baby bump है वो हो जाता है। पहले बात करते हैं फर्स्ट टू फोर वीक्स यानी कि शुरुआत का जो पहला महीना होता है, इसमें क्या होता है कि इसमें ओव्यूलेशन होता है, इसमें फ्यूजन हुआ है, फर्टिलाइजेशन हुआ है। तो इस टाइम पर आपके पेट के आकार में यानी baby bump में कोई चेंज नहीं दिखेगा, क्योंकि इस टाइम बच्चे का जो साइज़ होता है वो बहुत ही कम होता है, अप्रॉक्सीमेटली टू मिलीमीटर होता है। तो इसीलिए इसमें आपको पहले महीने में कोई चेंज अपने पेट में दिखाई नहीं देगा। देखिए, अब बात करते हैं फोर से एट वीक्स की, यानी कि जो दूसरा महीना होता है, इसमें क्या होता है, इसमें बच्चे का जो साइज़ होता है वो एक इंच तक बढ़ जाएगा। तो इसमें भी ना के बराबर ही चेंज आता है और आपके पेट के आकार में कोई चेंज आप नहीं देख पाएंगी। अगर बात करूं आठवें से बारह हफ्ते की यानी कि तीसरे महीने की, तो इसमें बच्चे का जो साइज़ होता है वो ढाई से तीन इंच हो जाता है। तो इसमें भी आपके पेट के आकार में या साइज़ में कोई बहुत ज़्यादा अंतर नहीं दिखेगा, पर हाँ आपके कमर में एक तरह का चेंज आप देखोगे। तो इसमें क्या होगा, इसमें कभी-कभी आपकी पैंट भी जो है उसका साइज़ जो है वो छोटा हो सकता है, यानी कि आपको हो सकता है वो पैंट थोड़ी सी टाइट आने शुरू हो जाए। अगले हम बात करते हैं बारहवें से अठारहवें हफ्ते की, यानी कि सेकेंड ट्राइमेस्टर होता है, यानी दूसरी तिमाही अब शुरू हो चुकी है। तो इसमें बच्चे का साइज़ पाँच इंच तक हो जाता है और इसमें आप अपने अंदर जो है थोड़ा चेंज महसूस करेंगे, यानी कि आपका पेट हल्का हल्का आपको दिखना जो है शुरू हो जाएगा। और यही वो टाइम है जब अपने रिलेटिव्स को बता सकते हैं कि आप प्रेग्नेंट हैं, क्योंकि देखिए इसमें आपको जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर में जो खतरा रहता है मिसकैरेज का वो अब टल गया है और आप सेकेंड ट्राइमेस्टर में एंटर कर गए हैं, दूसरी तिमाही में आ चुकी हैं। तो इस केस में आप अपने रिलेटिव्स को भी खुशखबरी दे सकती हैं। अब आता है अठारह से लेके बाईस हफ्ते वाला टाइम। तो इसमें देखिए आपका baby bump काफ़ी दिखने शुरू हो जाएगा, यानी कि कोई अनजान व्यक्ति भी देख के आपको पता लगा सकता है कि आप जो है प्रेग्नेंट हैं। तो यही वो टाइम है जिसमें आपका baby bump अच्छे से दिखने लग गया है। अब बात करते हैं बाईसवें से छब्बीसवें हफ्ते की। तो इस टाइम पर आपके बच्चे का ग्रोथ जो है अच्छे से होने लग जाता है, आपके बच्चे का साइज़ जो है पंद्रह इंच तक इस टाइम पे हो जाता है और आप देखेंगे कि आपका baby bump और भी ज़्यादा हो गया है।
अब देखिए 26 से 30वें हफ्ते में जो बच्चे का जो साइज़ है वो 15 जब मैंने इंच बताया था तो अब जो है 18 इंच तक हो जाता है, बच्चा और अच्छे से ग्रो कर रहा है। और आपका baby bump जो है इस पे डिपेंड करता है कि बच्चे का ग्रोथ किस तरह का है। अगर आपके बच्चे का ग्रोथ अच्छा चल रहा है तो आपका baby bump और जो है निकलने लग जाएगा। तो ये होता है 26 से 30वें हफ्ते में। अब बात करते हैं 30 से 36 हफ्ते की। तो देखिए ये प्रेगनेंसी का आखिरी टाइम ही होता है, यानी कि डिलीवरी अब कुछ दिनों में होने ही वाली है, एक डेढ़ महीना आ, मतलब इसके बाद डिलीवरी होने वाली है। तो इस टाइम पर जो बच्चे का साइज़ है वो 19 से लेके 22 इंच तक हो जाता है और इस टाइम पे आपका जो बम्प है वो काफ़ी ज़्यादा दिखने लग जाएगा, गोल शेप हो जाएगी, क्योंकि अब डिलीवरी का टाइम आ ही चुका है। तो इस टाइम पर भी आपका सबसे जो पेट होता है, सबसे ज़्यादा जो साइज़ या baby bump होगा वो इसी टाइम पर दिखाई देगा। तो फ्रेंड्स ये जो सारी मैंने चीज़ें बताई हैं, मैंने एक जनरल प्रेग्नेंट लेडी के लिए बताई हैं जिनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, जिनका जो बेबी का ग्रोथ है वो भी अच्छा चल रहा है। और कभी-कभी कुछ लेडीज़ का जो है ऐसा भी हो सकता है कि baby bump जो है कुछ टाइम पहले दिखने लग जाए या कुछ टाइम बाद दिखे, तो वो कई और चीज़ों पर भी डिपेंड करता है। जैसे कि अगर मान लीजिए आप लंबे हैं तो अगर जो प्रेग्नेंट लेडी अगर उसकी हाइट अच्छी है तो देखिए आपका जो पेट है वो इस तरह का है कि आपका साइज़ जो baby bump है वो एकदम से बहुत ज़्यादा नहीं दिखाई देगा, क्योंकि बच्चे के पास जो यूट्रस का साइज़ है वो काफ़ी उसके पास अवेलेबल है, तो एकदम से baby bump आपका बहुत जल्दी दिखना शुरू नहीं होगा। इसके अलावा बच्चे की पोजीशन क्या है और बच्चे को कितना स्पेस मिल रहा है, इस पर भी डिपेंड करता है कि आपका पेट जो है कब से दिखना शुरू होगा। तो फ्रेंड्स ये जो सारी मैंने चीज़ें बताई तो आई होप आपको क्लियर हुआ होगा कि आपका जो पेट है वो कब से दिखना शुरू होगा, कौन से महीने से दिखना शुरू हुआ होगा। और अगर आपके महीने हो गए हैं, मान लीजिए चौथा पाँचवा महीना हो गया और अभी baby bump नहीं दिख रहा है, तो उसके पीछे कुछ ऐसे कारण हो सकते हैं जो कि मैंने आपको बताया कि आपकी हाइट लंबी हो या और भी जो कारण मैंने आपको बताए हैं। तो आई होप आप समझ पाए होंगे कि इसके पीछे क्या कारण होते हैं। तो फ्रेंड्स यही था हमारा आज का वीडियो, और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें। आप कमेंट में लिखकर मुझसे कोई भी सवाल पूछ सकते हैं अगर आप पूछना चाहते हैं तो, और हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। Thank you.